किसान बिल पास होने पर अब चारों तरफ किसानों का गुस्सा जो पहले से ही फूट रहा था अबूबल पड़ा है आज अंबाला में ट्रेक्टर रैली निकाली गई सेक्डू की संख्या में किसानों ने अपने ट्रेक्टरों पर सवार होकर किसानों के हक में नारिबाजी करते हुए रैली निकाली पंजाब यूथ कॉंग्रिस की तरफ से ये रैली निकाली गई थी केंदर सरकार के उसे किसानों पर लगाए जा रहे काले कारून के खिलाब किसानों में ये गुस्सा है काफी संख्या में चंडिगर से दिली की तरफ किसानों ने कूच किया जिने अमबाला के पास पुलस ने बैरिकेट्स लगा कर रोग दिया किसानों ने सड़क जाम कर दी और एक ट्रेक्टर को भी आपके हवाले कर दिया पंजाब, हर्याना, दिली तक के किसान इस कानून का विरोथ कर रहे हैं जगा-जगा किसान जाम लगा रहे हैं, हंगामा कर रहे हैं कुरुक शेत्र रोड पर भी काफी संख्या में किसान जुटे और जाम लगा थिया लेकिन जब एक अम्बूलेंस वहां पहुंची तो किसानों ने जल्दी से उस अम्बूलेंस को रास्ता देकर वहां से निकाला वहीं सिर्शा में भी किसानों का गुस्सा चरम पर था और यहां भी किसान राष्टे राजमार्ग नौपर धरने पर बैठे आज देश की अर्थववस्ता जिस किर्शी चेत्र पटिकी भी है उसी किर्शी चेत्र के उस किसान कमेरावर्ग मजदूर आड़ती और छोटे दूप में तो यह इस देश का बहुत बड़ा दूपागय है और आज इस तफ्ती धूप में एक एक पशीना जो आज किसान का बहरा है यह इस बाजबा सरकार की कील इसके ताबुत में कील ठोपने का काम करेगा जिस परकार तानाशाई रविये से वीपनी के अंदर किसानो बुजरुगों पर लाठिया भाधने का काम किया इसने किसानों के गुस्से को देखते हुए सिंदू बॉर्डर समय तमाम सम्वेदशील जगों पर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है ताकि स्थिती कंट्रोल में रहे गए बीरो रिपोर्ट आइनस टीवी